नमस्कार, मैं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9 news. स्वागत है आपका हमारे इस खास प्रोग्राम की शुरुआत बहुत बड़ी खबर से। देखिए खबर क्या है, खबर यह है कि sachin pilot ने अब बगावत कर दी है, कांग्रेस के खिलाफ बगावत कर दी है, ashok gehlot के खिलाफ बगावत कर दी है और गहलोत समर्थकों के तोते उड़े पड़े हैं, गहलोत समर्थकों के होश उड़े पड़े हैं कि अगर sachin pilot ने अपने समर्थकों के साथ पार्टी का साथ छोड़ दिया तो गहलोत की कुर्सी तो गिरना तय है। इसके साथ ही आप ये भी समझिए कि राजस्थान सरकार बीच में ही गिर जाएगी, जिस तरह से मध्य प्रदेश में देखने को मिला। मध्य प्रदेश में कमलनाथ की सरकार ही कुछ इस तरह से गिरी थी, क्योंकि jyotiraditya scindia ने अपने दलबल के साथ कांग्रेस का साथ ही छोड़ दिया। अब मैं आपको बताता हूं कि आखिरकार वजह क्या है कि कांग्रेस में इतनी बड़ी अंतरकला देखने को मिल रही है और पार्टी आलाकमान के होश उड़ते भी नजर आ रहे हैं। दरअसल आपको बता दें कि शुरुआत हुई है जितिन प्रसाद से। कांग्रेस के युवा चेहरे हैं जितिन प्रसाद और खास तौर पर ब्राह्मण चेहरे का जो खास तौर पर कहा जाए तो ब्राह्मणों के बहुत बड़े चेहरे जितिन प्रसाद कहे जाते हैं। उत्तर प्रदेश में जो ब्राह्मण है उनमें बहुत अच्छी पैठ जितिन प्रसाद की है। लेकिन इसको देखते हुए भी priyanka gandhi ने जिस तरह से जितिन प्रसाद को दरकिनार कर दिया, उसके बाद देखिए कांग्रेस में बवाल खड़ा हो गया। कांग्रेसी नेता राहुल और सोनिया से सवाल पूछने लगे और कांग्रेस में अब खुलकर बगावत देखने को मिलती दिखाई दे रही है। और सबसे बड़ी बात यह है कि sachin pilot भी अब खुलकर कांग्रेस पार्टी के खिलाफ बोल रहे हैं और ऐसे में sachin pilot का बोलना यानी बहुत कुछ ये संदेश जा रहा है कि sachin pilot अगर वक्त रहते स्थितियों को अगर वो संभल जाती हैं तो ठीक है, पार्टी में रहेंगे, अगर वक्त रहते स्थितियां नहीं संभलती हैं तो पार्टी का साथ छोड़ने में वो देर नहीं लगाएंगे। एक रिपोर्ट हम आपको दिखाते हैं क्या कुछ कहती है स्थितियां और किस तरह से sachin pilot अब पूरा पूरा मन बनाते दिखाई दे रहे हैं पार्टी छोड़ने को लेकर। देखिए ये खास रिपोर्ट।
कांग्रेस के युवा नेता जितिन प्रसाद ने जैसे ही पार्टी का साथ छोड़ा, उसके बाद सियासी गलियारों में हलचलें तेज हो गई हैं और खबरें तो यहां तक सामने आई हैं कि अब कांग्रेस धीरे धीरे टुकड़ों में टूटती नजर आ रही है। जितिन प्रसाद के कांग्रेस का दामन छोड़ने के बाद अब कांग्रेस के नेता ही सोनिया और राहुल पर सवाल खड़े कर रहे हैं और सबसे बड़ी बात तो यह है कि सोनिया और राहुल की रणनीतियों पर अब सवाल खड़े किए जा रहे हैं। सवाल ये भी पूछा जा रहा है कि आखिरकार राहुल और सोनिया किस तरह की रणनीतियां बना रहे हैं। आपको बता दें कि हाल ही में जिस तरह से देखने को मिला था कि उत्तर प्रदेश में ब्राह्मणों का बड़ा चेहरा कहे जाने वाले जितिन प्रसाद ने जिस तरह कांग्रेस का दामन छोड़ दिया और बीजेपी में शामिल हो गए, उसके बाद ना सिर्फ पार्टी आलाकमान के होश उड़ते दिखाई दिए, बल्कि कांग्रेस में भी उथल पुथल मच गई है। हालांकि कांग्रेस जो है इसे पूरी तरह से कहीं ना कहीं बचने की कोशिश कर रही है और इस मामले को तूल नहीं दे रही। लेकिन आपको बता दें कि ब्राह्मणों का बहुत बड़ा चेहरा कहे जाते थे जितिन प्रसाद, और ऐसे में उत्तर प्रदेश चुनाव से पहले priyanka gandhi ने जिस तरह से जितिन प्रसाद को दरकिनार कर दिया, उससे साफ पता चलता है कि धीरे धीरे युवा चेहरों को कांग्रेस पार्टी दरकिनार करती जा रही है। जिस तरह से प्रियंका ने जितिन प्रसाद को दरकिनार किया, कहीं ऐसा ना हो आगामी समय के चुनाव में कांग्रेस को बहुत बड़ा झटका लग जाए। आपको बता दें कि कांग्रेस पूरी तरह हिलती नजर आ रही है और कांग्रेस के जो पिलर हैं वो अब डगमगा चुके हैं। खबरें तो यहाँ तक सामने आ रही है कि कांग्रेस अब धीरे धीरे बिखरती नजर आ रही है, क्योंकि जिस तरह से मौजूदा समय के अंदर भी देखने को मिल रहा है कि कांग्रेस पूरी तरह से केवल तीन ही चेहरों पर टिकती दिखाई दे रही है, राहुल और सोनिया और प्रियंका। राहुल, सोनिया, प्रियंका के अलावा कांग्रेस में कोई बड़ा नेता फिलहाल दिखाई नहीं दे रहा है। और सबसे बड़ी बात अगर देखा जाए तो बीते समय जो चुनाव हुए थे उसमें भी राहुल और प्रियंका की ही मौजूदगी थी। राहुल और प्रियंका की मौजूदगी की वजह से चुनाव में कांग्रेस का क्या हाल हुआ, ये बात देखने को मिली ही थी। और इसकी ये भी झलक देखने को मिली कि जिस तरह से राहुल और प्रियंका ने जो मेहनत की वो पूरी तरह बेकार साबित हुई और कांग्रेस चुनाव हार गई। और अगर देखा जाए तो उस गलती का सबक फिलहाल कांग्रेस ने नहीं लिया और मौजूदा समय में भी राहुल और प्रियंका को ही आगे खड़ा कर दिया गया है। और जिस तरह से कांग्रेस धीरे धीरे करके युवा चेहरों को दरकिनार कर रही है, इसका बहुत बड़ा असर चुनाव पर देखने को मिलेगा। आपको बता दें कि कांग्रेस में अब युवाओं की बहुत ही कमी देखने को मिल रही है, यानी कि कहा जाए कि कांग्रेस के अंदर बहुत कम युवा चेहरे बचे हैं। कुल मिलाकर sachin pilot ही फिलहाल युवा चेहरे दिखाई देते हैं और sachin pilot भी पार्टी आलाकमान sonia gandhi से नाराज बताए जा रहे हैं। आपको बता दें कि sachin pilot की मौजूदगी ये बताती है कि किस तरह से वो पार्टी आलाकमान से नाराज दिखाई दे रहे हैं। दरअसल जो कांग्रेस ने सुलह कमेटी बनाई थी उस पर कोई काम नहीं किया गया, इस वजह से sachin pilot पूरी तरह पार्टी आलाकमान से नाराज दिखाई दे रहे हैं। वैसे आपको बता दें कि सबसे बड़ी बात यह है कि sachin pilot के भी अब पार्टी छोड़ने की खबरें सामने आ रही हैं। अगर जितिन प्रसाद के बाद sachin pilot ने भी कांग्रेस का साथ छोड़ दिया तो कांग्रेस पूरी तरह हिल जाएगी और चुनाव से पहले ही कांग्रेस हार जाएगी। आपको बता दें कि जिस तरह से कांग्रेस धीरे धीरे बिखरती नजर आ रही है, उसकी साफ झलक सोनिया और राहुल के चेहरे पर दिखाई दे रही है, क्योंकि सोनिया और राहुल फिलहाल अभी चुप हैं और इन मामलों पर कुछ ज़्यादा बोलना नहीं चाहते। सबसे बड़ी बात तो यह है कि जो बदलाव सोनिया और राहुल ने किए थे, ऐसा लग रहा है कि वो बदलाव किसी भी काम के नहीं साबित होने दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि जिस तरह से मौजूदा समय में बीजेपी की स्थिति एक बार फिर मजबूत हुई है और कांग्रेस के पिलर हिलते दिखाई दिए हैं, इसका साफ मतलब यह है कि कांग्रेस पर अब बीजेपी पूरी तरह भारी पड़ती नजर आ रही है। और जिस तरह से देखा जाए तो कांग्रेस के पिलर हिलना, इसका साफ मतलब यह है कि कांग्रेस अब धीरे धीरे सिमटती नजर आएगी। हाल ही में जिस तरह का बयान jitin prasada ने दिया और कांग्रेस को क्षेत्रीय पार्टी बताया, इसका मतलब यह है कि कांग्रेस अब धीरे धीरे सिकुड़ती जा रही है और सीधे तौर पर राहुल और प्रियंका जिस रणनीति पर काम कर रहे हैं वो रणनीति भी विफल साबित होती दिखाई दे रही है।
तो देखा आपने कि sachin pilot पूरा पूरा मरमरा रहे। दरअसल अगर मैं बात करूं, बीते दिनों हमने खबर दिखाई थी जिसमें देखने को मिला था कि कांग्रेस की तरफ से जो सुलह कमेटी बनाई गई थी, उस सुलह कमेटी का सही ढंग से काम न होने की वजह से बीजेपी नेताओं ने खुलकर sachin pilot का समर्थन किया था, क्योंकि sachin pilot बीते काफी समय से सुलह कमेटी के काम न होने पर सवाल खड़ा करते आए हैं और ऐसे में बीजेपी नेताओं ने sachin pilot को साथ देकर पूरी तरह से जो चिंगारी थी उसे आग का रूप दे दिया। यानी कि अब जो चिंगारी है वो पूरी तरह शोला बनके भड़क गई है और sachin pilot के अंदर का गुस्सा अब पूरी तरह पार्टी आलाकमान पर फूट पड़ा है। sachin pilot का गुस्सा जिस कदर पार्टी आलाकमान पर फूट पड़ा है, इसे देखकर ऐसा लग रहा है कि अगर sachin pilot की नाराजगी दूर नहीं होती है तो आने वाले समय में sachin pilot पूरी तरह से कांग्रेस का साथ छोड़ देंगे। देखिए, आपको बता दें कि sachin pilot भी अगर कांग्रेस का साथ छोड़ते हैं तो समझ लीजिए कांग्रेस पूरी तरह बिखर जाएगी, कांग्रेस पूरी तरह टूट जाएगी, क्योंकि कांग्रेस में अब बचा कुछ नहीं है। तमाम ऐसे नेता थे जो फिलहाल कांग्रेस से जा ही चुके हैं और कुल मिलाकर देखा जाए तो कांग्रेस में कुल गिने चुने चेहरे हैं और ऐसे में ये गिने चुने चेहरे अगर ये भी पार्टी का साथ छोड़ते हैं तो बहुत ज्यादा स्थितियां खराब होगी। और सबसे बड़ी बात यह है कि जिससे साफ तौर पर यह देखने को मिला है कि कहीं ना कहीं sachin pilot जो है वो बड़ा कदम उठाते नजर आएंगे। तो इसका मतलब ना सिर्फ युवा चेहरे जो है वो पूरी तरह कांग्रेस में खत्म हो जाएंगे, बल्कि यह भी देखने को मिलेगा कि कांग्रेस पूरी तरह टूट जाएगी। देखते हैं आखिरकार आगे क्या स्थिति होती है और आज के लिए मुझे इजाजत दीजिए, नमस्कार।